दोस्तों वक्सवेगन टाइगन जिसको लास्ट टाइम आटो एक्सपो 2020 में दिखाया गया था पूरी तरह से मतलब कि इसका जो प्रोड़क्शन रेडी मोडल होता है उसको वहां पर रखा गया था उसको शोकेस किया गया था तो टाइगन को लेकर यहां पर न्यूज निकल क गया रही कि जो टाइगन का प्रोड़क्शन है वो 18 और से स्टाट हो जाएगा मतलब कि 18 ऑगस 2021 में इसका प्रोड़क्शन स्टाट हो जाएगा और उसके बाद में इसका लोंच है वो इंडिया में देखने को मिलने वाला है तो मैं आपको इसके फीचर इसके एंजिन उप पर बनाई गई है मतलब कि जो वॉक्षागन ग्रूप का जो MQB A0 प्लेटफॉर्म है जो कि इंडिया के लिए कलक से लोकलाइस किया गया है तो उस पर यह दोनों कार बनाई गई है और दोस्तों यही तक नहीं जो स्कोडा कुशाक एंड जो वॉक्षागन की टाइगन है उन जो लूक्स होते है उसमें हमें चेंज देखने को मिलेगा और लूक्स आप दोनों के देख सकते हो में किस तरह के देखने को मिलने वाले हैं फिर विए आपको टाइगन के कुछ एक्सपेक्टेट फीचर्स के बारे में बत देता हूँ तो इसमें हमें 10.1 इंच का टच्क् में उसके वेकिली डिज़िविए इंस्टुमेंट कलस्टर प्रोड किया गया था मतफिव टिजविए इंस्टुमें 700 राखा गया था अभी डिजिविशेट आंस कांफर्म है यह नहीं है उसको लेकर कुछ यहां पर क्लेरई यह दोस्तों जो स्कोडा की कुशा के उसमें डेजर इंस्टूमेंट क्लस्टर नहीं दिया गया तो साहएद से में टाइकन में भी देखने को नहीं मिल सकता है और उट्व एक्स में जो मॉडल सोकेश गया था वह इंपोर्ट किया गया था तो इसका मतलब यही हुआ कि इंट रोटरी डाल्स होते हैं वह इसके क्लाइमेट कंट्रोल में देखने को नहीं मिलेंगे जो कि कैबिन को अलोवर प्रीमियम और एक नीट एंड क्लीन लुक देते हैं इसी के साथ बात करें टाइगन के सेफ्टी एक्विपमेंट को लेका मतलब कि इसकी सेफ्टी को लेका तो इसमें अब में अप्टू 6 देर बेक का सपोर्ट देखने को मिलेगा उसी के साथ इलेक्ट्रोनिक स्टेपिलिटी कंट्रोल फ्रंट एंड रियर में पार्किंग सेंसर और रियर व्यू कैमेर भी देखने को मिल जाएगा और दोस्तों हाल फिला रभी फीचर को लेकर यही क दूसरा एंजिन ने 1.5 लीटर का टर्बो पेट्रोल एंजिन जो की 150 पीएस का पावर और 250 अनम का टर्क जनरेट करेगा और दोस्तों यह दोनों एंजिन मदला की 1.5 लीटर का टर्बो प्रवाइट ने निट दोनों के साथ में मैन्यूल गेर बॉक्स तो प्रवाड़ की जाएगा लेकिन जो वन लीटेर का टर्बोर पेट्रोल एंजिन है उसके साथ में जो 1.5 लीटर का पेट्रोल एंजिन है उसके साथ में 7-speed DSG मतलब की ड्यूवल पेट्रोल एंजिन में अलग अलग ट्रांसमीशन प्रवाड किये जाएंगे और दोस्तों यहां पर इसका टर्बोर पेटल एंजिन है उसके साथ में और चीज़ देखने को मिल जाती है जिसको वक्सवेगा ने वह एक्टिव शिलिंडर टेक्नलोजी के नाम से जानता है मुल देखने को मिलेगी और दोस्तों वाक्सवन को कुछ selected dealerships होते हैं वहाँ पर टाइगन के अनोफिशल बुकिंग या वो भी में के महिने से स्टार्ट हो चुके हैं जिसका है वो 10,000 रुपे का टोकन देकर आप इसका बुकिंग यह वो करवा सकते हैं फिर जस्तों बात कर तो इसके एक्सपेक्ट प्राइस को लेकर तो इसकी जो प्राइज वो 9,60,70,80,80 के अरौन मतर्यक में प्राइस स्ट्राइट में 51 एक्सिप्राइस की जा रही है जो कि एक सूर्ण प्राइज होगी उसी के साथ इसका जो लॉंच हो में August के end में देखने को मिल सकता है confirm नहीं कह सकते है लेकिन साइध August के end में इसका launch में देखने को मिल सकता है इसके rival में Onda की Kretas, Koda की Kusa, Kia, Seltos Nissan की कीक से तो यह सारी कारव में इसके rival में देखने को मिलने वाली है तो बहुत दोस्तो अचको वीडियो में कुछ था वीडियो अच्छा लेगा तो चैनल को सब्स्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिए और यह वाक्सवागन टाइगन के बारे हमका क्या सुचना है आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो इसके साथ आपका कोई डाव कोई क्वेस्टन हो तो भी आप मुझे वीडियो देखने के लिए आपका दन्यवाद थेंक यू सो मच